अस्सलाम वालेकुम, hello viewers. तो यहाँ पे हमने ये फैब्रिक ले लिया है, ये जापान साटन है। आप यहाँ पे ब्रॉकेट्स वगैरह का किसी भी तरह का कम ख्वाब का फैब्रिक ले सकते हैं। तो ये देख सकते हैं आप, ये थोड़ी यहाँ पे सॉफ्ट सा कपड़ा होता है और ऊपर इसमें शाइनिंग रहती है, नीचे इसमें शाइनिंग नहीं रहती। तो यहाँ मैंने आपको कपड़े की डिटेलिंग बता दी। अब हम इसका यहाँ पे आपको विड्थ दिखा देते हैं, कपड़े की विड्थ कितनी है। तो यहाँ पे जो कपड़े की अरज, जो चौड़ाई है इसकी, वो चवालीस इंच की है और मीटर में हमने ये साढ़े पाँच मीटर फैब्रिक लिया है। यहाँ हम फुल साइज़ का बनाएंगे जिसकी लेंथ फोर्टी थ्री रहेगी। तो उसमें हमने सबको अलग अलग कर लिया है। बेल्ट हमारी दो इंच की रहेगी, नेकर हमारा पंद्रह इंच का रहेगा जिसमें हम एक इंच सिलाई में जाएगा बेल्ट में और नीचे घेरे में। और नीचे का जो घेरा रहेगा, उरेब हमारा जो रहेगा वो छब्बीस इंच की हमारी लेंथ है, उसमें हम एक से डेढ़ इंच प्लस कर लेंगे क्योंकि वो उरेब भी होता है तो उसमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती मार्जिन की। अब ये नी राउंड जो है वो हमारे यहाँ पे जो क्लाइंट है उसकी डिमांड है कि यहाँ पे ज़्यादा नहीं रखना, तो हम यहाँ पे छब्बीस से अट्ठाईस इंच रखेंगे। आप इसको ब्राइडल के लिए तीस इंच का भी रख सकते हैं गोलाई में। तो इस तरह हमने कपड़े को लिया, ये उल्टी साइड है कपड़े की, अभी मैंने कपड़े को सीधा रखा हुआ है। आप देख सकते हैं इस पर शाइनिंग है, कपड़े को मैंने सीधा रखा हुआ है। अब कपड़े का एक कोना उठा के अपनी साइड लाना है, मैंने अपनी तरफ इसको फोल्ड कर लिया है। तो इस तरह तिकोना यहाँ पे इसको फोल्ड कर लेना है ट्रायंगल में और इसको कट कर देना है पूरा हमें यहाँ से ऊपर तक। तो इस तरह हमें इसको यहाँ पे तिकोना निकाल देना होता है, जिससे हमारा फिर उरेबी आगे कटता चला जाता है। तो उरेबी, फारसी, आप लखनवी कुछ भी कह सकते हैं, जो ट्रेडिशनल पैटर्न है उसी पैटर्न पे मैं इसे बनाऊंगी और बहुत ही आसानी से हम इसको यहाँ पे समझाएंगे। तो प्लीज़ video को स्किप ना करें। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने ये तिकोना पीस निकाल दिया, ये हमारे इसमें यूज़ नहीं होगा। अभी देखिए कपड़ा हमारा कुछ इस तरह है, ये सीधी साइड है कपड़े की, इसको हम ऊपर की साइड कर देंगे और कपड़ा हमारा जो अब होगा वो उल्टा हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे शाइनिंग नहीं है, तो ये उल्टी साइड है कपड़े की। बस यहाँ आपको कुछ ही चीज़ों का ध्यान रखना है, अगर आप इस तरह बनाएंगे तो आपका एकदम परफेक्ट बनेगा। तो ये देखिए ये जो कोना था वो हमने ऊपर की साइड ले लिया और इसको अब हम दोबारा मिला के इस तरह लाएंगे। तो यहाँ पे हमें इस तरह बीच में तिकोना रखना है, बीच में कोना आना चाहिए हमारा और कपड़ा हमारा इस तरह आना चाहिए। कोना बनने के बाद जितना भी आपको ये एक्स्ट्रा आएगा आने दें, ये इसी तरह आता है। अब लेंथ जो हमारी निकाली जाती है फ्रेंड्स वो यहाँ से निकाली जाती है। आप इसमें किसी बच्चे के लिए, बड़े के लिए, किसी के लिए भी बना रहे हैं तो लेंथ का आपको यहाँ से ध्यान रखना है। नेकर की जो आपकी लेंथ होगी उसको माइनस करके जो पूरी आपके पैरों तक लंबाई आएगी वही लंबाई यहाँ रखनी होती है। तो यहाँ मैं छब्बीस इंच हमारी लेंथ है नीचे घेरे की, एक इंच उसमें प्लस करके सत्ताईस इंच पे मार्क कर रही हूँ। तो जहाँ हमारी किनारी है वहाँ पर भी हम चेक कर लेंगे कि हमारा सत्ताईस इंच है। तो यहाँ मैंने इस तरह इसको चेक कर लिया, तो ये हमारा इधर भी सत्ताईस इंच है। हमें इस किनारी का नाप लेना होता है।
क्योंकि हमें कनी जिसको किनारी बोलते हैं, जो साइड का हार्ड वाला कपड़ा रहता है, उसका यहाँ पे नाप लेना होता है। तो हमारी जो कनी या किनारी आप कुछ भी कह सकते हैं, वो नीचे तक हमें देखना है कितनी आ रही है। तो हमारी यहाँ पे अड़तीस इंच और पॉइंट फाइव आ रही है मतलब कि साढ़े अड़तीस इंच हमारी यहाँ पे किनारी आ रही है। मैं आपको पूरा भी अच्छे से दिखा देती हूँ, ये आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी जो पूरी किनारी है एंड तक, वो इस तरह साढ़े अड़तीस इंच यहाँ पे हमारी किनारी आ रही है। तो अब हमें इस किनारी को इस तरह करना है और ये वाली किनारी, ये वाली कनी हमें नापनी है। तो ये वाली कनी उतनी ही आनी चाहिए जितनी अभी हमने साढ़े अड़तीस इंच नापी थी। तो जहाँ हमारा साढ़े अड़तीस इंच आएगा, thirty eight inch point five, वहाँ पे हमें मार्क कर लेना है। जो किनारी वाला कपड़ा है वो दोनों ही तरफ़ से बराबर रहना चाहिए। पहले जितनी किनारी थी, ये देखिए ये वाली जो पूरी किनारी थी यहाँ एंड तक, ऐसे ही हमें ये भी किनारी नाप लेनी है और दोनों का सेम बराबर नाप रहना चाहिए। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, जो हमने अपनी लेंथ का मार्क किया था सत्ताईस इंच पर, उस सत्ताईस इंच को यहाँ हमें किनारी से मिला देना है। जो हमने किनारी नीचे वाली पे मार्क किया है उसको वहाँ मिला देना है। तो बस थोड़ा सा आप यहाँ पे अच्छे से समझ लें, यहाँ पे आप स्किप ना करें। ये देखिए, ये हमारी जो हाइट का मार्क था वो हमें यहाँ कनी वाले मार्क से मिला देना है। तो हमारी यहाँ पे पूरी हाइट नीचे की निकल आएगी। जो हमने नेकर को माइनस करके अपनी हाइट ली है वो हमारी हाइट यहाँ से निकल आएगी। अब इस तरह हम ड्रॉ करके उस निशान तक मिला लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसको पूरा मिला लिया है। यहाँ हमने इस तरह मिलाया है, आप अच्छे से यहाँ पे देख सकते हैं। जो हमारा हाइट वाला मार्क था उसको यहाँ मिलाया है। अब इसको हमने यहाँ पे कट कर लेना है। तो पूरा यहाँ पे हम एंड तक कट करेंगे। ये देखिए जहाँ तक हमने मार्क किया था। तो ये देखिए इस तरह हमने यहाँ पे इसकी cutting कर ली है। तो ये हमारा पहला उरेब पार्ट कट गया है। अब ये देखिए इसको हम इस तरह रख लेंगे, ये इस तरह होता है। तो यहाँ पे ज़्यादा आपके जॉइंट भी नहीं आते। अब हमें ऐसे ही इसको फोल्ड कर लेना है अभी, और अब हम यहाँ पे दूसरा पैटर्न निकालेंगे इसी का जॉइंट करने के लिए। तो ये देखिए फिर से हमें वही प्रोसेस करना है जो पहले था। ये किनारी वाला हिस्सा हमें ऊपर की तरफ रखना था, फिर हमें उसे टर्न करके लाना था। सेम प्रोसेस है, लेकिन मैं आपको बता दे रही हूँ कि किस तरह करना है। जैसे हमने पहला निकाला है उरेब, उसी तरह हमें ये दूसरा भी निकालना है। और यहाँ पे बीच में आपका एकदम तिकोना आना चाहिए और इस तरह यहाँ पे ये आएगा। तो पहले की तरह हमें यहाँ पर हाइट का मार्क कर लेना है सत्ताईस इंच पर, जैसे हमने पहले मार्क किया था।
और ऐसे ही हम यहाँ किनारे की साइड भी सत्ताईस इंच देख लेंगे और इस तरह मिलाएँगे। और फिर हमें यहाँ पे कनी नापनी है किनारी, जैसे हमने पहले नापी थी। सेम वही प्रोसेस रखना है, पूरी नीचे तक किनारी नाप लेनी है। ये देखिए, मैं आपको और अच्छे से दिखा दे रही हूँ कि यहाँ हमें किनारी तक नापना है पूरा। और फिर यहाँ पे हमें इस तरह किनारी नापनी है पूरी। और यहाँ पे जितनी हमारी पहली कनी आएगी, उतनी ही हमें यहाँ पे लेनी है, यानी कि थर्टी एट इंच और थर्टी एट इंच। फिर से कपड़े को हमने सेट करके रख लिया और यहाँ पे ये हाइट वाले मार्क को यहाँ किनारी वाले मार्क से मिला देना है। सेम है जैसा हमने पहले किया था। तो इस तरह हम इसको यहाँ पे पूरा ड्रॉ करके मिला देंगे। तो मैंने यहाँ पे इस तरह इसको मिला दिया है। ये देखिए आप, और यहाँ पे हमने चौक से मार्क कर लिया है। अब इसी मार्किंग पे हम cutting कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इस तरह cutting कर ली है इसकी। तो यहाँ हमने ये दूसरा भी काट लिया। तो ये हमारे पहले वाले के साथ मिल जाएगा और इस कपड़े में से दो हम और निकालेंगे। तो किस तरह मिला के रखना है वो मैं आपको बता देती हूँ। ये हमारा पहले वाला पार्ट था जो हमने पहले काटा था। अब हमें यहाँ पे इसमें दूसरा वाला पार्ट रखना है। तो ये देखिए जो हमने अब निकाला है दूसरा, उसको इस तरह मिलाना है और यहाँ पे इसको इस तरह रखना है और इसको यहाँ पे ये हमारा यहाँ स्टिच हो जाएगा इससे मिलकर।
तो urebgharara साइडों से बंद रहता है तो इस तरह बीच में हमारे ये जॉइंट्स आ जाएँगे। कपड़े को इसी तरह फोल्ड करके रखें, जिससे आप जब सिलेंगे तो आपको बहुत आसानी रहेगी। इस तरह खोलें और सिलाई लगा लें। इसमें से हम इसी तरह और निकाल लेंगे दो पैटर्न। तो ये देखिए मैंने एक और निकाल लिया है, ये हमारा तीसरा वाला हो गया पैटर्न। इसको भी हम साइड रखेंगे और जो हमारा ये बचा हुआ कपड़ा है इसमें से एक और पैटर्न निकालेंगे। तो ये देखिए ये मैंने लास्ट निकाल लिया और इस तरह का कुछ कपड़ा हमारे सामने बचा है यहाँ पे। तो ये हमारा लास्ट वाला भी इसी नाप से कट गया है जैसे हमने पहले की दो पट्टियाँ निकाली थी, जिसको हमें अपनी तीसरी वाली जो हमने पट्टी निकाली थी उससे मिलाकर रख देंगे। तो आप चाहें तो यहाँ पे जब मिलाएं तो पिन से सिक्योर कर लें, जिससे आप यहाँ पर भूलेंगे नहीं, वरना इसमें बहुत आसान होता है, किनारे से किनारी मिलकर सिली जाती है। और आप cutting करें तो उसमें भी ध्यान रखें कि किनारे से किनारे मिलाकर रखनी है, तो आपका सेम बराबर से घर पर ही urebgharara, farshi gharara आपका रेडी हो जाएगा। तो इसको भी हम इसी तरह फोल्ड करके यहाँ पे रख लेंगे, जिससे सिलने में आसानी रहेगी। तो ये हमारे दोनों ही पैरों के लिए निकल गए हैं पैटर्न। अब हम यहाँ नेकर की cutting करेंगे। तो इस तरह मैंने कपड़े को अभी डबल फोल्ड में रखा है, एक और फोल्ड कर लेती हूँ और कपड़े को हम यहाँ पे फोर फोल्ड में कर लेंगे।
जाओ, यहाँ हमारे नेकर की लेंथ रहेगी, वो पंद्रह इंच रहेगी, हाफ़ इंच हमारा ऊपर बेल्ट में दबेगा, हाफ़ इंच नीचे दबेगा तो सोलह इंच में यहाँ पे लंबाई इसकी ले रही हूँ। जितना नी राउंड चाहिए घेरा घुटने का, उतना यहाँ पे हमें कली लगानी होती है।
यहाँ पे ज़्यादा नहीं रखना क्योंकि हमारे क्लाइंट की भी डिमांड थी तो ये जो नी राउंड है घुटना, मैं उसको यहाँ पे साढ़े तेरह से चौदह इंच रख लूँगी। आप यहाँ पे ब्राइडल के लिए पंद्रह से सोलह इंच रख सकते हैं।
तो अभी मैं इसको यहाँ पे इस तरह अलग कर लूँगी और हमारा जो ये वाला कपड़ा रहेगा नीचे वाला, इसी में से हम कलियाँ निकालेंगे। तो इसको फोल्ड करके जितना हमारा यहाँ पे कपड़ा कम आ रहा था नी राउंड के लिए, उतना ही हम इसको फोल्ड कर लेंगे। और इस तरह यहाँ पे सिलाई मार्जिन के साथ और कलियों के जॉइंट के साथ मैंने पंद्रह इंच यहाँ पे इसको पूरा ले लिया है, क्योंकि कलियाँ जॉइंट होंगी उसमें भी हमारा फैब्रिक जाएगा। ऊपर से मैंने तेरह इंच रखा है कमर की साइड से और इस तरह कलियों को तिरछा कट कर लिया है। बीच में से कलियों को अलग कर देंगे और कलियों की तिरछी साइड अंदर की तरफ़ कर लेंगे, स्ट्रेट साइड बीच में कर देंगे। और अब इसी बचे हुए कपड़े में से हम साढ़े आठ इंच के करीब मियानी निकाल लेंगे।
तो यहाँ पर ये देखिए मैंने यहाँ पे मियानी निकाल ली है और जो नेकर में हमारे जॉइंट था, फोर फोल्ड किया था हमने, तो उसको भी यहाँ पे हमने कट कर लिया है।
यहाँ पे अब देखिए आसन हमें किस तरह रखना है, तो हमें आसन यहाँ पे साढ़े चौदह इंच रखना है। तो यहाँ पे हमें इस तरह मियानी को लगाना है कि हमारी साढ़े चौदह इंच पर आनी चाहिए लगकर। तो यहाँ पे मैंने मार्क कर लिया है जिससे यहाँ पे ये एग्जैक्टली लग जाएगी। तो अभी ऊपर से हमारा घेरा तेरह इंच है और यहाँ नीचे से ये पंद्रह इंच के करीब है। तो इस तरह मैं आपको नाप के दिखा देती हूँ। और अब जो ये बचा हुआ कपड़ा है इसी में से हम इसकी बेल्ट निकालेंगे इस तरह फोल्ड करके। तो यहाँ मैंने 22 इंच की बेल्ट निकाल ली है। यहाँ पे आप 22 23 कितने भी इंच की बेल्ट निकाल सकती हैं। जॉइंट लगाएँगे हम इसमें बेल्ट में और इसकी हाइट दो इंच रहेगी इस तरह सिलने के बाद। ये हमारी सारी cutting फोर फोल्ड में रखी है, बेल्ट को भी हमने फोर फोल्ड में कर दिया। यहाँ पे इस तरह गैदरिंग आ जाएगी। इस तरह हमारी cutting कंप्लीट हुई। अब हम इसकी stitching स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो ये नेकर के पार्ट है इसमें मैं कलियाँ ज्वाइन कर लूँगी। तो इस तरह वन बाय वन आपको यहाँ पे रख के कलियों को सिलाई लगा लेनी है दोनों ही साइड। तो ये देखिए मैंने एक साइड कली में जॉइंट लगा लिया। ऐसे ही हमें दूसरी साइड भी जॉइंट लगा लेना है। चौड़ा हिस्सा हमारा नीचे रहेगा कली का और पतला हिस्सा ऊपर की तरफ़ रहेगा। इस तरह दूसरी साइड भी हम यहाँ पे कली को ज्वाइंट कर लेंगे।
तो यहाँ हमने दोनों ही साइड कली ज्वाइंट कर ली है। अब हम इसमें मियानी अटैच कर लेंगे। तो इस तरह पहले हम यहाँ पे इसको यहाँ तक स्टिच करेंगे। ये मार्क किया है हमने चौक से और फिर हम इसमें मियानी लगाएँगे। सेम हमें दोनों ही साइड करना है। तो ये देखिए इस तरह मैंने इसको स्टिच कर लिया। अब हम यहाँ पे मियानी को भी अटैच कर लेंगे।
तो यहाँ पे इस तरह हमने मियानी भी इसमें अटैच कर ली है। हमने बेल्ट में जॉइंट लगा लिया है तो अभी इस तरह हमारी यहाँ पे बेल्ट है। इसको अभी हमने जॉइंट नहीं लगाया, आप चाहें तो एक साथ भी लगा सकते हैं। अब बीच में हमारी यहाँ पे जितना बेल्ट से हमारा ये एक्स्ट्रा है, उसकी हम गैदरिंग ले लेंगे और यहाँ पे इस तरह एक एक प्लेट में पीछे भी इस तरह ले लूँगी। ये देखिए हमने यहाँ पे गैदरिंग कर ली है। अब पीछे की साइड से, बैक से, उल्टी साइड से, अंदर की तरफ़ से मैं यहाँ पे इसमें बेल्ट को अटैच करना स्टार्ट करूँगी और पूरी गोलाई में हम यहाँ पे इसको बेल्ट को अटैच कर लेंगे। तो यहाँ हमने बेल्ट को अटैच कर लिया है और इसको अब हम यहाँ पे बेल्ट को लॉक करके सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह मैंने यहाँ पे इसको लॉक करके सिलाई लगा ली है। अब इसको हम सीधी साइड पे इस तरह टर्न करके और स्टिच कर लेंगे।
तो ये देखिए, अब हम इसको यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करेंगे और यहाँ से हम इसको सिलके लाएँगे और यहाँ पे अपनी सिलाई को ख़त्म करेंगे। तो और ऐसी तरह हम अपना निकर स्टिच करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने अपर पार्ट तैयार कर लिया है। अब नीचे का जो हमारा उरेब पार्ट था, अब हम उसको स्टिच करना शुरू करेंगे। तो इस तरह आपने फोल्ड करके रखा होगा तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ये हमारी किनारियाँ हैं और इस तरह हमें इन्हें यहाँ पे अटैच कर लेना है। तो ऐसे ही आपको यहाँ पे दोनों ही साइड करना होगा। तो यहाँ मैंने ये देखिए एक साइड इसको अटैच कर लिया है। तो इस तरह हमने यहाँ नीचे का पैटर्न तैयार कर लिया है घेरे के लिए। तो मैंने आपको दोनों ही साइड दिखा दिया कि हमारे किस तरह जॉइंट आए हैं। अब हम यहाँ इसमें गैदरिंग कर लेंगे। तो इसी तरह हमें यहाँ पे पूरे में प्लेट्स डाल के गैदरिंग कर लेनी है, छोटी प्लेट्स डालनी है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसमें छोटी छोटी प्लेट्स डाल के इस तरह इसको निकर का जो हमारा नी राउंड था उसके बराबर रेडी कर लिया है। क्योंकि हमारे गोलाई में जॉइंट होते हैं तो इसी तरह मैंने इनको गोलाई में स्टिच किया है और यहाँ पे प्लेट्स डाल के इनको रेडी कर लिया है। निकर हमारा पहले ही रेडी था अपर पार्ट। अब हमें यहाँ पे ज्वाइंट कर देना है। जिस तरह गोलाई में आप स्लीव्स वगैरह ज्वाइंट करते हैं, उसी तरह यहाँ पे आपको इसको अटैच कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको इस तरह अटैच कर लिया। फ्रंट और बैक दोनों से हमारा ये सेम आया है। इस तरह हमारा ये कुछ रेडी हो गया है। अब हमें यहाँ पे नीचे का जो इसका घेरा है, बिल्कुल यहाँ पे इसको फोल्ड करना है। तो उरेब है, खिंचता है तो आप एक बार में फोल्ड करें, अच्छी फिनिशिंग आएगी। तो ये देखिए मैंने एक बार में फोल्ड किया है अभी। अब हम इसको एक बारी और फोल्ड करेंगे। तो इस तरह हम इसको उरेब को दो बार में फोल्ड करते हैं तो फिनिशिंग हमारी ज़्यादा अच्छी आती है। तो यहाँ मैंने इसको इस तरह फोल्ड कर लिया है। आयरन करने के बाद ये और अच्छा हो जाएगा। अब हमने यहाँ पे ये लेस ले ली है। तो यहाँ पे हमारी ये आठ मीटर के करीब लेस लग जाएगी, सात से आठ मीटर लेस लग जाती है दोनों ही घेरे में। तो इसको हम यहाँ पे लगा लेंगे दो सिलाई करके, अटैच करके। तो यहाँ पे हमने इस तरह इसको लगा लिया है। तो आप देख सकते हैं ब्यूटीफुल, डिसेंट और ये ट्रेडिशनल हमारा urebgharara फारसी, लखनवी, कुछ भी आप इसको कह सकते हैं। बहुत ही अच्छे घेर के साथ, फ्लेयर के साथ रेडी हो गया है। अगर video पसंद आई हो तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching the video.